हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल में स्वागत है। फ्रेंड्स, ये कॉम्प्लेक्स एनालिसिस का लेक्चर नंबर 11 है। लेक्चर नंबर 11 है। इसमें हम पढ़ने वाले हैं लॉगरिथमेटिक फंक्शन। लॉगरिथमेटिक फंक्शन के साथ साथ ही हम पढ़ेंगे ब्रांचेज ऑफ लॉगरिथमेटिक फंक्शन, किस तरह से लॉगरिथमिक, लॉगरिथमेटिक फंक्शन की ब्रांचेज निकाली जाती हैं। तो इसकी डेफिनेशन देखते हैं। For z not equal to zero, पहले लॉगरिथमेटिक फंक्शन क्या होता है, for z not equal to zero the logarithmic function of a complex variable z denoted by log z. Log z is defined as, log z की वैल्यू जो होती है वो होती है log z equal to log natural log of mod z plus I argument of z plus two n pi. तो ये लॉग z की वैल्यू होती है। Where theta equal to argument of z, जो थीटा जो होता है वो आर्ग्यूमेंट जेड होता है और जेड जो होता है वो माइनस पाई टू पाई होता है, और या जीरो टू टू पाई के बीच में हम इस वैल्यू को लेते हैं। And n belongs to Z. Here log z is a single valued function, जो लॉग जेड जो होता है वो सिंगल वैल्यूड फंक्शन होता है। उसके बाद आता है हमारे पास branch of logarithmic function. If zero not belongs to G is an open connected set in C. If zero not belongs to G is an open connected set in C, then f G to C is a continuous function such that f जो है वो जी से सी में एक फंक्शन होगा, इस तरह होगा कि e to the power f g equal to z for all z belongs to G, then f is branch of logarithm. Then उस कंडीशन में जो फंक्शन होता है वो ब्रांच ऑफ लॉगरिथम कहलाता है। तो इसकी एक थ्योरम है हमारे पास, a branch of the logarithm is analytic and its derivative is one upon z. Logarithm की ब्रांच जो होती है वो एनालिटिक होती है और उसका डेरिवेटिव जो होता है वन अपॉन जेड होता है। ये हमें प्रूफ करना है। प्रूफ, लेट एफ जेड बराबर लॉग जेड, और लॉग जेड किस तरह से डिफाइन है फ्रेंड्स, हमने अभी डिफाइन किया था log mod z plus argument of z plus two n pi, इसको लें या ना लें कोई फर्क नहीं पड़ता, एन बराबर जीरो ले लें हम, तो उस कंडीशन में हमारे पास ये आ जाएगा। Be a branch of logarithm where z not equal to zero and argument z belongs to minus pi to pi. Let f z, f z जो है इस तरह का फंक्शन है u z plus iota v z. ये सपोज कर लिया कि एफ जेड जो है वो जेड का एक फंक्शन है, जेड का एक फंक्शन है तो उसमें एक पार्ट जो है रियल पार्ट है, दूसरा पार्ट जो है वो इमेजिनरी पार्ट है। And z below z equal to x plus iota y. तो यहाँ से हम you plus iota v जो हो गया वो हो गया हमारे पास लॉग मोड जेड क्या होगा, लॉग मोड जेड, यहाँ पे मोड जेड निकलना लिखना है तो ये हमारे पास लॉग root of x square plus y square plus iota tan inverse y upon x where mod z बराबर root of x square plus y square and theta equal to tan inverse y upon x. Basically ये लॉग जेड की जो वैल्यू है, लॉग जेड क्या होगा हमारे पास, मोड जेड जो होता है वो x square plus y square होता है और आर्गूमेंट जो होता है वो होता है आयोटा टेन इनवर्स, जो आर्गूमेंट होता है tan inverse y upon x. So हमारे पास यहाँ से you x Y बराबर आ गया log x square plus y square and v बराबर आ गया tan inverse y upon x, ये आ गया। तो हमारे पास यहाँ से हम ले सकते हैं you x Y बराबर log root of x square plus y square. तो अब यहाँ से del u upon del x निकालें, तो del u upon del x निकालना क्योंकि हम उसको एनालिटिक चेक, चेक कर रहे हैं, तो del u upon del x निकालेंगे तो ये हो जाएगा हमारे पास, डेरिवेटिव करेंगे तो लॉग एक्स होता है वन अपॉन एक्स, तो उससे हो जाएगा one upon root x square plus y square. उसके बाद root x square plus y square का होगा तो रूट एक्स स्क्वायर का चेन रूल से इसको देख सकते हैं हम किस तरह से क्या है ये, root x square plus y square log इसका पार्शियल डेरिवेटिव क्या है विद रेस्पेक्ट टू एक्स, तो पहले लॉग का क्या, तो ये हो जाएगा one upon root x square plus y square. अब del upon del x x square plus y square करना है, तो ये हो जाएगा हमारे पास one upon root x square plus y square. इसका करेंगे तो इसके लिए हमारे पास ये टर्म जो है ये इम्प्लाई करेगी हमारे पास x square plus y square to the power minus one upon two और वन अपॉन टू आगे आ जाएगा। उसके बाद इस टर्म का करेंगे अंदर वाली का x square plus y square, तो ये हो जाएगा टू एक्स। बेसिकली ये जो है यहाँ पे लगाया हमने del upon del x x to the power n बराबर n del upon sorry n x to the power n minus one, ये वाला फॉर्मूला यहाँ पे लगाया है। तो ये हो गया हमारे पास, तो इसको लिख सकते हैं one upon root x square plus y square और ये भी नीचे आ जाएगा तो ये भी root x square plus y square, ये two and two x, two से टू कट गया तो ये हो गया x upon x square plus y square. ये आ गया हमारे पास x upon x square del u upon del x बराबर हमारे पास ये आ जाएगा। अब फ्रेंड्स डेल सॉरी इसमें मिस्टेक है हमारे पास, ये मिस्टेक दी हुई है, ये इस तरह से नहीं ना के जो हमने किया है ये आएगा, ये हो गया हमारे पास। उसके बाद del u upon del y निकालेंगे तो del u upon del y निकालेंगे तो ये हो जाएगा हमारे पास Del u upon del y भी इस तरह से निकालेंगे तो वो हो जाएगा y upon x square plus y square. Similarly इसी तरह से निकालेंगे। उसके बाद जो v है हमारे पास, v क्या है हमारे पास, v बराबर है tan inverse y upon x. तो अब हम निकालेंगे del v upon del x, तो ये हो जाएगा one upon one plus y square upon x square, और वाई अपॉन एक्स करेंगे तो ये हो जाएगा हमारे पास y as a constant treat करेगा तो ये हो जाएगा माइनस एक्स स्क्वायर। तो ये हो गया हमारे पास वन अपॉन, अगर एक्स स्क्वायर दोनों तरफ मल्टीप्लाई कर दें, एलसीएम ले लें, तो ये हो जाएगा x square plus y square minus y ऊपर, और जो एक्स स्क्वायर ये एलसीएम में आएगा वो एक्स स्क्वायर दोनों कट जाएंगे, तो ये आएगा minus y upon x square plus y square. इसी तरह से जब tan inverse x upon y निकालेंगे तो वो हो जाएगा हमारे पास tan del upon del y निकालेंगे इसका, तो ये हो जाएगा minus x x square plus y square. तो इस तरह से ये हमारे पास रिलेशंस आ गए। तो सी आर इक्वेशन जो है वो कहती है हमारे पास del u upon del x बराबर del v upon del y and del u upon del y equal to minus del v upon del x. ये कंडीशन अगर सेटिस्फाई करे तो उस कंडीशन में हमारे पास इक्वेशन जो होता है वो जो फंक्शन जो होता है वो एनालिटिक होता है। तो यहाँ से अगर हम देख सकते हैं हमारे पास del u upon del x क्या आया था, del u upon del x था, del u upon del y था ये, del u upon del x था ये, तो del u upon del x है x upon x square plus y square. तो ये है हमारे पास ये del u upon del y के equal, del u upon del y भी हमारे पास x upon x square plus y square आ जाएगा। Del u upon del y आया था ये, sorry y upon x square plus y square और minus del v upon del y जो एक्स होगा, del v upon del x या माइनस का साइन करने पे ये इक्वल आ जाएगा। तो ये दोनों कंडीशंस इसमें सेटिस्फाई हो रही हैं। तो यहाँ से हम कहेंगे जो फंक्शन जो है वो सी आर इक्वेशन को सेटिस्फाई कर रहा है। अब हम इसका डेरिवेटिव निकालते हैं। तो डेरिवेटिव निकालने के लिए क्या करते हैं, del upon del f z upon f z बराबर इसको निकाल सकते हैं del upon del z log z, इसको लिख, लिख सकते हैं हम del u upon del x plus iota del u upon del y del v. तो ये हो गया हमारे पास सिंपली एक्स अपॉन जब इनकी वैल्यू पुट करेंगे del u upon del x and del v upon del y, ये फॉर्मूला कहाँ से आया इसके बारे में हम प्रीवियस वीडियो में पढ़ चुके हैं फ्रेंड्स, वहाँ से जाके आप देख सकते हो। तो ये हो गया हमारे पास, इनकी वैल्यू पुट करेंगे, वैल्यू पुट करने पे हमारे पास ये टर्म आएगी x upon x square plus y square plus iota minus y upon x square plus y square. तो ये हो जाएगा z bar upon mod of z square. तो इसको लिख सकते हैं हम z bar upon z dot z bar, तो ये हो गया वन अपॉन जेड। तो ये इसका डेरिवेटिव आ गया। अब सेकंड थ्योरम हमारे पास, let zero not equal to G be an analytic open connected set in C and suppose that f G से सी में एक फंक्शन है जो कि एनालिटिक है, then f is a branch of logarithm if f dash z बराबर one upon z for all g belongs to Z and e to the power f a बराबर a for at least one a belongs to G. तो ये प्रूव करते हैं, suppose f is branch of algorithm, suppose कर लिया कि एफ जो है वो ब्रांच ऑफ एल्गोरिथम है, तो हमारे पास e to the power f z बराबर एफ जेड होगा for all z belongs to G. Differentiate कर दिया हमने विद रेस्पेक्ट टू जेड, इसको तो डिफ्रेंशिएट करने पे e to the power f z dot f dash z, यानी e to the power f z का क्या, उसके बाद एफ जेड का क्या, तो डॉट एफ डैश जेड बराबर वन। तो ये हो गया एफ डैश जेड बराबर one upon e to the power f z, but e to the power f z बराबर क्या है जेड, तो एफ डैश जेड बराबर one upon z for all z belongs to G. Clearly from equation one, तो इक्वेशन वन से यहाँ से हम दे-, देख सकते हैं e to the power f a बराबर a for at least one a belongs to G. अब हम कन्वर्सली चेक करते हैं इसको। सपोज एफ डैश जेड बराबर वन अपॉन जेड ये है हमारे पास, for all z belongs to G and e to the power f a बराबर a for at least one a belongs to G, then f is a branch of the logarithm. Define, अब ये फंक्शन हम डिफाइन करते हैं जी जेड बराबर z dot e to the power minus f z. Basically ये यहीं से डिफाइन किया हमने, यहाँ से अगर देखें तो एफ इसको इस तरफ ले जाएं तो ये e to the power one upon ये जाएगा हमारे पास one equal to z dot e to the power minus f z. तो ये हमारे पास हमने इसको एक फंक्शन मान लिया है, ये हो गया। तो यहाँ से हमने जी इज एनालिटिक, क्यों एनालिटिक क्यों है, क्योंकि जेड एनालिटिक था और f upon e to power minus f z भी एनालिटिक है, सो जी जो है वो डिफरेंशिएबल भी होगा। तो यहाँ से ये हो गया जी, जी डैश जेड निकालते हैं तो जी डैश जेड बराबर डी अपॉन डी जेड बराबर हो जाएगा z upon z e to power minus f z. Simply u dot v rule लगाया हमने और यहाँ पे डेरिवेटिव निकाला। तो डेरिवेटिव निकालने पे हमारे पास फाइनल फॉर्म आ गई e to power minus f z minus e to the power minus f z, यानी जो कि एक जीरो के इक्वल है। जो हम जब हमने इसको सॉल्व किया, सॉल्व करने के इसकी फॉर्म जो सॉल्व करने के बाद जो फॉर्म आई इसकी वो हमारे पास जीरो आ चुकी है। बेसिकली हमने यहाँ पे जब हम इसको सॉल्व करेंगे तो एफ डैश जेड की वैल्यू भी पुट करनी होगी, ये याद रखना। तो ये हो जाने के बाद हमारे पास जी डैश जेड बराबर जीरो हो गया for all z belongs to G. G Z बराबर कांस्टेंट, कांस्टेंट कह दिया हमने ए, टू फाइंड के कह दिया, तो टू फाइंड के हमने जी जेड क्यों कांस्टेंट कह दिया, क्योंकि हमारे पास जी डैश जेड जो है वो जीरो था, तो हमने इसको कांस्टेंट के पुट कर दिया। टू फाइंड के पुट जेड बराबर ए, जेड बराबर ए पुट कर दिया in equation two and three. Equation two and three जो है हमारे पास, इस इक्वेशन में हमने जेड बराबर ए पुट कर दिया। तो इस इक्वेशन में जब जेड बराबर ए पुट कर देंगे तो ये हो जाएगा जी ए बराबर a dot e to the power minus f a, ये हो गया। और जी जेड बराबर के ए इक्वल है, तो ये हमारे पास जी ए बराबर e to the power a e to the power minus f a and G A बराबर ए। तो ध्यान से देखें जी ए जो है बेसिकली के है, तो के बराबर a e to the power minus f z, but e to the power minus f a बराबर क्या है, e to the power minus f a बराबर वन अपॉन ए, क्योंकि हम ब्रांच पॉइंट था ये देख चुके हैं हम वहाँ से उस कंडीशन तो, तो ये हो गया के बराबर वन, पुट के बराबर one in equation three, equation three में पुट के बराबर वन पुट किया तो जी जेड बराबर आ गया वन, तो जी जेड हमारे, हमारे पास वन आ गया। तो यहाँ से हम देख सकते हैं इसमें जी जेड की जगह हम वन पुट करें तो ये हमारे पास आ जाएगा one equal to z e to power minus f z, ये आ गया हमारे पास। तो ये आ गया one equal to z e to power minus f z, तो e to power f z बराबर z for all z belongs to G. So imply होगा कि f is a branch of logarithmic by definition. ये हो गया हमारे पास। A single valued function is branch of logarithm log z, ये हमारे पास एक स्टेटमेंट हो गया। A single valued function is a logarithm, log z बराबर log z plus argument z, z not equal to z और theta belongs to argument of z जो belongs to minus pi to pi, is a continuous function in the region for a domain D equal to, जो इस रूम में डोमेन में तो log z, log z is not define at the point z equal to zero, तो जेड इक्वल टू जीरो पे इस पे डिफाइन ही नहीं है हमारे पास। A single valued function is branch of logarithm, जो सिंगल वैल्यूड फंक्शन जो होता है वो ब्रांच ऑफ लॉगरिथम होता है, ये हमारे पास एक इंपॉर्टेंट फैक्ट है। उसके बाद नेक्स्ट थ्योरम हमारे पास prove that log z is not continuous on the negative real axis. हमें प्रूव करना है कि लॉग जेड जो है वो कंटिन्यूअस नहीं होता नेगेटिव रियल एक्सिस पे। तो ये हो गया हमारे पास लॉग जेड जीरो बराबर एक्स जीरो ले लिया less than zero, be any point of the negative real axis for z बराबर x plus iota y with x less than zero and y less than zero. We have limit z tends to z zero argument of z बराबर limit x tends to x zero y जो है वो ग्रेटर देन जीरो है, तो argument x plus iota y equal to आ गया हमारे पास pi. Basically ये हो गया हमारे पास tan inverse y upon x. तो ये यहाँ से हमारे पास x tends to x zero की तरफ इंटर कर रहा है, लेकिन y टेंड्स टू जीरो है, तो ये हमारे पास टेन इनवर्स जीरो जो कि पाई की वैल्यू है। ये हो गया हमारे पास फोर जेड बराबर x plus iota y with x less than zero and y less than zero. तब देखें हम तो we have argument z tends to z zero, x tends to x zero and x plus iota y. तो ये हमारे पास अगर देखें तो उस कंडीशन में हमारे पास वाई जो है वो लेस देन जीरो है, तो उस कंडीशन में माइनस पाई की तरफ टेंड्स कर जाएगा। तो two limit obtained are different, जो लिमिट है वो डिफरेंट है। Imply argument z fail to possess a limit every point of the negative real axis, यानी नेगेटिव रियल एक्सिस के हर पॉइंट के लिए ये लिमिट पोसेस नहीं कर रहा है। So log z is not continuous along the negative real axis. ये हो गया हमारे पास। उसके बाद नेक्स्ट थ्योरम है हमारे पास, let zero not belongs to, let zero not belongs to G, be an open connected set in C. If a branch of the logarithm f जो है वो सी में डिफाइन है, is related by g z बराबर f z plus two n two pi in for some integer n belongs to Z with g जो फंक्शन है, जी जो फंक्शन है वो जी टू सी में डिफाइन है, then g is a branch of logarithm. तो प्रूव करते हैं इसको, given that f is branch of logarithm, यानी कि e to the power f z बराबर जेड है for all z belongs to G. ये हो गया हमारे पास। तो गिवन जी जेड बराबर दिया हुआ है e z plus two pi iota n, तो for some integer n belongs to Z, जो कि जी जेड जो था हमारे पास इस तरह से दिया हुआ था यहाँ पे, जी जेड बराबर f z plus two pi iota, but f z जो है हमारे पास, एफ जेड अगर यहाँ से हम निकालेंगे तो ये हो जाएगा हमारे पास, और दोनों तरफ लॉग ले लेंगे तो e to the power z f z बराबर दोनों तरफ लॉग ले लेंगे तो हमारे पास ये हो जाएगा, सॉरी एफ जेड बराबर लॉग जेड, ये हो गया हमारे पास। तो e to the power f z दोनों तरफ हमने ये एफ जेड ही है, एफ जेड दोनों तरफ हमने ई टू द पावर ले लिया तो e to the power f z plus two pi iota n, तो ये हो गया e to the power f z plus two pi iota n, पर टू पाई आयोटा एन की वैल्यू जो होती है वो वन होती है। तो e to the power g z बराबर z for all z belongs to G, so g is a branch of logarithm. जो जी जो है यहाँ पे जी जेड जो है इस तरह से अगर डिफाइन है तो वो भी ब्रांच ऑफ लॉगरिथम रहेगी। Thank you friends.